सो गैज आज किस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरीके से आप Realme X7 Max मोबाइल में आप Fingerprint Screen Lock को सेट कर सकते हो दोस्तो उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट के अभी तक आपने चैनल को सब्स्राइब लिए तो जनल को सब्स्राइब जरू कर देना दोस्तो आपको क्या करना है सबसे पहले Setting को Open करना है Setting को Open करने के बाद नीचे जाना है तो यहाँ पर आपको एक Option मिल जाएगा Fingerprint Face and Password का तो Fingerprint Face and Password पर क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तो यहाँ पर लिखा हुआ है Add Fingerprint तो add fingerprint पर आपको click करना है यहाँपर click करने के बाद canteen Canadian option आ जाएगा तो continue आपको कर देना है यहाँपर देखे continue का आप सना चुक है उसके बाद यहाँपर आपको अपना password डाड देना जो भी आपका password है उसको डाल देजिए आपको नहीं दिख रहा होगा क्योंकि यहाँ पर Screen recording चल लिए तो दोस्तो आपको अपना password डाल देना है और password डाल देने के बाद दोस्तो आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ तो यहाँ पर जैसे आप अपना password डाल दोगे तो यहाँ पर देखिए मैं finger को अपने लगा रहा हूँ और आप इसे तरीके से लगा सकते हूँ उसके बाद देखिए continue option आप दोस्तो आपका fingerprint जो है एड हो चुका है अब यहाँ से एड है fingerprint पर क्लिक करके आप दूसरी finger को भी एड कर सकते हूँ दोस्तो अब आप बैक जा सकते हूँ कोई दिक्कत नहीं आपका fingerprint आप जो fingerprint lock है वो लग चुका है यानि कि screen lock लग चुका है अब आप जब भी screen lock को open करोगे तो अपने finger से ही उसको open कर पाऊगे दोस्तो वीडियो पसंद दया हो तो वीडियो को like करना और चैनल को subscribe जरू कर लेना